सिलागाई के बुद्धू भगत, जो झारखंड में किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं और सभी लोग जानते हैं कि बुद्धू भगत की, वीर बुद्धू भगत की क्या योगदान रहा है और आज तक उनके परिवार या फिर जिस जगह पर हम खड़े हैं वहाँ क्या कुछ बदलाव हो पाए हैं, ये हम तस्वीरों के माध्यम से भी आपको दिखाएंगे और उनके जो वंशज हैं उनसे भी बात करेंगे। सबसे पहले ये तस्वीर इतने दिनों के बाद भी अगर आप देखें तो बहुत कुछ बदलाव आपको नहीं दिखेगा। वही पुराने घर, वही पुराने खपड़ैल के मकान और जिस विकास को लेकर बहुत दिनों से बात हो रही है उसमें बहुत कुछ बदलाव नहीं दिखता है, सिवाय इसके कि एक एलईडी बल्ब आपको इस रोशनी के जरिए ये दिखेगा कि इस रोशनी में थोड़ी उम्मीद दिखती है कि आने वाले समय में कुछ ना कुछ बदलाव होगा। सामने पूजा स्थल है, हम वहां तक नहीं जा सकते, लेकिन जो उनके वंशज हैं उनसे बात करेंगे। पहली बार हमको लगता है कि आपके यहाँ कोई मुख्यमंत्री आए होंगे इससे पहले पहली बार।
हाँ पहला बार आए हैं। हाँ।
कुछ उम्मीद क्या चाहते हैं आप?
नौकरी चाहते हैं, बिजनेस खेती के लिए मतलब एक बोरिंग चाहते हैं।
आपके आंगन में तो एक दिख रहा है।
बोरी आंगन में तो है, ज़मीन में मतलब सिंचाई के वास्ते मतलब खेती करने के वास्ते।
ये, ये सरकार का है?
ये सरकार का नहीं है, अपने से किए हैं, केवल लाइट है सरकार का।
अच्छा बाबा ये बताइए, एक सोलर लाइट भी दिख रहा है, दो सोलर लाइट भी दिख रहा है, ये सरकार का है?
दो सोलर लाइट है। ये हाँ ये सरकार का है।
ये इतने दिनों में आप लोग ये इतना जो बड़ा एरिया है, इतना घर है, मिट्टी का मकान है, कपड़े लगे हुए मकान दिख रहे हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना मिल रहा है लोगों को, गांव के कई लोगों को मिला, आपको नहीं मिला?
हाँ। हाँ। नहीं नहीं मिला है आज तक कोई सरकारी फंड से कोई भी सुविधा हमको नहीं मिला है।
इसको तो दुरुस्त रखने में बहुत खर्चा होता होगा साल में।
खर्चा तो होता है साल में बीस हज़ार तीस हज़ार खर्चा हो जाता है।
आप क्यों नहीं फॉर्म भरते? आप भरिएगा आपको मिल जाएगा, सरकार दूसरे को दे रही है, आपको क्यों नहीं देगी?
तीन बार भर चुके हैं लेकिन एको बार नहीं मिला है।
अभी आप बोले मुख्यमंत्री जी से।
मुख्यमंत्री से तो बात करने के लिए समय ही नहीं, ही नहीं दे तो बोलेंगे कहाँ से?
आप लोग भी इनके साथ हैं, सब लोग वंशज हैं, घर के ही हैं, आप लोग बाहर से आए हैं, ये सही बोल रहे हैं?
नहीं, हम लोग बाहर
हाँ सही बात सही बात
सही बात।
कोई बदलाव आपको नहीं दिखा?
है। कहाँ दिखा रहे हैं, कभी दिखबे नहीं कर रहा है। जब से यहाँ बाबा के लिए हम इतना हम लोग को कोई उपाय नहीं हो रहा है अभी तक।
ये इतना दिन से परिश्रम कर रहे हैं बाबा के वास्ते, लेकिन हम लोग कोई उपाय नहीं।
दीदी लोग, आप लोगों को कुछ मिला यहाँ पर, कोई सरकार का योजना कुछ भी? दीदी कुछ भी
नहीं कुछ नहीं मिले अभी तक।
तो आप जब इस घर को देखती हैं तो लगता है कि कुछ मिला?
कुछ नहीं मिला है आज तक।
अच्छा तो लगता है ना कि वीर बुद्ध भगत के घर से हैं, ये तो संतुष्टि है।
हाँ अच्छा लगता है। हाँ।
आज मुख्यमंत्री से आप कुछ नहीं बोले? आप पढ़ाई करती हैं?
हाँ करते हैं।
कितनी दूर तक पढ़ी हैं?
इलेवेंथ में है अभी।
अभी और आगे बढ़ना है, पढ़ना है, कुछ करना है, क्या बनना है?
हाँ करना है।
कुछ सोची है?
सोचे हैं नर्स बनेंगे बोल के।
क्या? नर्स बनेंगे।
हाँ।
बहुत बढ़िया। आप कह रहे थे कि कुछ योजना मिला है, क्या मिला आज तक?
कुछ नहीं कुछ योजना नहीं मिला है केवल एक इंदिरा आवास सेक्शन ये आवास जो है पास हुई है प्रधानमंत्री आवास वो पास हुई है लेकिन हम लोग का सोच है कि वो कुछ जो आम पब्लिक को मिला है वो उससे कुछ हट के होना चाहिए जो कि शहीद परिवार के नाम से जाना जाए कि नहीं इन लोग के
प्रधानमंत्री आवास योजना। नहीं, शहीदों के ग्राम को विकसित करना है तो फिर आपका छूटेगा नहीं ऐसे भी।
नहीं नहीं छूटेगा लेकिन होना चाहिए कि उस परिवार के लोगों का है मकान ऐसा लगना चाहिए। अब वो आम पब्लिक के मकान की तरह ही मकान रहेगा तो क्या फ़ायदा है?
कैसा होना चाहिए? आप क्या सोचते हैं? कुछ आपके दिमाग में आइडिया है?
मतलब उसे बढ़ चढ़ के होना चाहिए ताकि अगर वो लोग का चार रूम है तो कम से कम छः रूम का होना चाहिए।
आपका परिवार बड़ा है।
परिवार परिवार बड़ा है।
कितने लोग अभी इस वक्त इस आंगन में रह रहे हैं?
इस आँगन में तो ये कर बीस आदमी।
बीस, माने पुरुष महिला बच्चा मिला के बीस परिवार।
सब बीस बीस।
तो ये हम जिस गांव की बात कर रहे थे, वीर बुद्धू भगत की बात कर रहे थे, उनके ये वंशज हैं। उनके अनुसार जब झारखंड में वीर बुद्धू भगत को लेकर बड़ी-बड़ी बातें होती हैं तो कुछ ऐसा भी होना चाहिए जिससे ये आंगन थोड़ा दूसरों के आंगन से अलग दिखे, गांव से थोड़ा अलग दिखे और विकास की हर एक योजना अगर इस आंगन तक पहुंचती है तभी शहीदों के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी, उन्हें नमन करना होगा। कैमरा पर्सन सुशील के साथ अविनाश कुमार, News11, सिलागाई।